मैं थान सिंह का कोई व्यक्तिगत झगड़ा तो था नहीं। अब लोग थे, इकट्ठे हो रखे थे, उनकी प्रॉब्लम थी, उनके साथ में थान सिंह डोली भी थे और ग्रामीणों ने आक्रोश व्यक्त किया, अपना रोष व्यक्त किया कि हमारी ये समस्या है, इसका समाधान कराओ। बाकी झगड़े वाली कोई ऐसी बात नहीं थी, ये तो एक झगड़े का रूप दिया गया, राजनीतिक रूप है। बाकी लोगों ने अपनी जायज़ मांग रखी थी और ना तो किसी का उन्होंने रास्ता रोका और ना अपनी बात ज़रूर रखी थी। अपनी बात सुनने के लिए उनको बोला कि हमारी बात सुनो, वैसे मत जाओ। तो उन्होंने अपना दुख व्यक्त किया और इन्होंने उनको दूसरे हिसाब से लिया, ये तो राजनीतिक द्वेषता के हिसाब से लिया।
थान सिंह डोली क्या मांग रख रहे थे आपकी
थान सिंह की अलग से कोई व्यक्तिगत मांग नहीं थी, उनकी तो यही थी कि ये दूषित पानी का समाधान कराओ और गाँव के अंदर ये पानी जमा हो गया है, इसकी निकासी का उपाय करो। टेम्परेरी कैनाल बनाकर जो पानी के लिए रास्ता बनाकर जेसीबी मशीन से उसके नाली बना के और वैकल्पिक व्यवस्था के द्वारा गाँव को खाली करवाने की मांग थी तुरंत प्रभाव से। और बाकी फ्यूचर के अंदर ये समस्या आज 15-20 साल से लोगों को इस समस्या का सामना करना पड़ रहा है, तो स्थायी समाधान के लिए भी ठोस प्रयत्न किए जाएं ताकि वर्ष दर वर्ष इस समस्या जो विकराल रूप ले रही है ये इसका समाधान हो सके। इसके लिए ग्रामीणों ने मांग की थी। मैं थान सिंह का कोई व्यक्तिगत झगड़ा तो था नहीं। अब लोग थे, इकट्ठे हो रखे थे, उनकी प्रॉब्लम थी, उनके साथ में थान सिंह डोली भी थे और ग्रामीणों ने आक्रोश व्यक्त किया, अपना रोष व्यक्त किया कि हमारी ये समस्या है, इसका समाधान कराओ। बाकी झगड़े वाली कोई ऐसी बात नहीं थी, ये तो एक झगड़े का रूप दिया गया, राजनीतिक रूप है। बाकी लोगों ने अपनी जायज़ मांग रखी थी और ना तो किसी का उन्होंने रास्ता रोका और ना अपनी बात ज़रूर रखी थी। अपनी बात सुनने के लिए उनको बोला कि हमारी बात सुनो, वैसे मत जाओ। तो उन्होंने अपना दुख व्यक्त किया और इन्होंने उनको दूसरे हिसाब से लिया, ये तो राजनीतिक द्वेषता के हिसाब से लिया।
थान सिंह डोली क्या मांग रख रहे थे आपकी?
थान सिंह की अलग से कोई व्यक्तिगत मांग नहीं थी, उनकी तो यही थी कि ये दूषित पानी का समाधान कराओ और गांव के अंदर ये पानी जमा हो गया है, इसकी निकासी का उपाय करो। टेम्परेरी कैनाल बनाकर जो पानी के लिए रास्ता बनाकर जेसीबी मशीन से उसके नाली बना के और वैकल्पिक व्यवस्था के द्वारा गांव को खाली करवाने की मांग थी तुरंत प्रभाव से। और बाकी फ्यूचर के अंदर ये समस्या आज 15-20 साल से लोगों को इस समस्या का सामना करना पड़ रहा है, तो स्थायी समाधान के लिए भी ठोस प्रयत्न किए जाएं ताकि वर्ष दर वर्ष इस समस्या जो विकराल रूप ले रही है ये इसका समाधान हो सके। इसके लिए ग्रामीणों ने मांग की थी।